Hello everyone, welcome to my channel. Hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। आज का जो To Do List है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब से जो आप लोगों का To Do List provide किया जा रहा है वो mains के लिए प्रोवाइड किया जा रहा। इससे पहले जितने भी वीडियो अपलोड हो गए हैं वो आप लोगों को pre के लिए प्रिपेयर किया जा रहा था, बट अब यहाँ पर mains के लिए ज़्यादा फोकस होने वाला है। इसीलिए ये आप लोगों के लिए गेम चेंजर वीक हो सकता है। अगर आप इसे अच्छे मन से फॉलो कर लेते हैं जब तक ये प्रोवाइड कर रहा हूँ To Do List, तो सही मायने में आप लोगों का स्कोर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होने वाला है। चलिए देखते हैं कि आज का To Do List में कौन-कौन सा टॉपिक आप लोगों को करना है। जो टाइमिंग में है वो आप थोड़ा बहुत अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन जो टॉपिक दिए रहते हैं वो आप चेंज ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वो टॉपिक बहुत सोचकर आप लोगों को pre और mains दोनों कवर करने के लिए दिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक आज आप लोगों को पढ़ना है। सबसे पहले तो देख लीजिए स्लॉट वन में आप लोगों का साढ़े छः और साढ़े आठ बजे के बीच में सबसे पहले ये वाला सेक्शन आप लोगों को करना है, learn and revise cube root, square root, table, percentage, fraction. यहाँ पर मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम देने के लिए नहीं बोलता हूँ, लेकिन रिवाइज करने के लिए हमेशा बोलता हूँ, क्योंकि इसके बिना आपका काम नहीं चलने वाला। आपको अगर स्पीड इंक्रीज़ करना है तो आपको यहाँ पर टाइम थोड़ा देना ही पड़ेगा, इसलिए जो भी दस मिनट पंद्रह मिनट टाइम मिले आप इसको ज़रूर रिवाइज़ कर लें। इसके बाद आज आप लोगों को twenty question profit and loss से करना है, ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्काउंट से करना है, twenty question S I C I से करना है और कम से कम तीन डी आई आप लोगों को mains लेवल के करना है। mains लेवल के क्वेश्चन के लिए आप आशीष अरोरा सर के फॉलो कर सकते हैं या उनके पीडीएफ फॉलो कर सकते हैं, या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी बहुत सारे पीडीएफ अपलोड है mains के लिए, तो आप वहां पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। साढ़े नौ और ग्यारह के बीच में आप लोगों का स्लॉट टू है। स्लॉट टू में आज आप लोगों को न्यूज़पेपर रीडिंग करना है द हिंदू से। द हिंदू का मेरा एक सेपरेट वीडियो अपलोड किया गया जहां बताया गया कि आप फ्री में द हिंदू कैसे पढ़ सकते हैं, कहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वो वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट बात भी बताया गया, क्योंकि उसमें वोकैब और बहुत सारे वर्ड्स, मीनिंग वर्ड्स भी कवर किए गए हैं जो आप लोगों को द हिंदू में मिलते हैं। तो आप एक बार वो वीडियो जरूर जाके देख लीजिएगा। करंट अफेयर के लिए आप अड्डा टू फोर सेवन को फॉलो कर सकते हैं और बैंकिंग अवेयरनेस के लिए आप कपिल कपिल सर को फॉलो कर सकते हैं। इनका यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगा आपको, स्टडी नीति पे मिल जाएगा, एट आवर का वीडियो है। आप वीडियो प्रेफर करना चाहते हैं तो वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। बुक प्रेफर करना चाहते हैं तो आप अड्डा का बुक प्रेफर कर सकते हैं। अड्डा का फ्री बुक आपको मेरे टेलीग्राम पे चैनल पे मिल जाएगा और बैंकिंग अवेयरनेस और फाइनेंस अवेयरनेस से रिगार्डिंग बहुत सारा पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड है, तो वहाँ से भी आप जाकर डाउनलोड करके देख सकते हैं।
स्लॉट थ्री साढ़े ग्यारह और साढ़े बारह के बीच में आज आप लोगों को इनपुट आउटपुट क्वेश्चन करना है, जो कि mains के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। फिर कोडेड इनइक्वलिटी है, mains के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि अगर जब भी क्वेश्चन आता है तो यहाँ से चार से पाँच मार्क्स आपको दिला सकता है। फिर कोडेड ब्लड रिलेशन, ये भी क्वेश्चन, ये भी टॉपिक आपको चार से पाँच मार्क्स दिला सकता है। सारे टॉपिक का आपको फ्री पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम पे चैनल पे मिल जाएगा। और फ्री टॉपिक वाइज क्विजेस देना है तो आप स्मार्ट किड ऐप को फॉलो कर सकते हैं। चलिए देखते हैं अब स्लॉट फोर में आप लोगों को क्या करना है। स्लॉट फोर में आप लोगों को अढ़ाई और चार बजे के बीच में कम से कम ट्वेंटी क्वेश्चन फिलर से बनाना है, ट्वेंटी क्वेश्चन फ्रेज रिप्लेसमेंट से बनाना है, थर्टी क्वेश्चन फिलर से बनाना है और रिवाइज करना है वन ट्वेंटी रूल्स। यहाँ पर आप लोगों को गलती से दो बार फिलर हो गया, लेकिन यहाँ पर एरर होगा, ठीक है, आपको ट्वेंटी क्वेश्चन एरर से बनाना है। इतना करने के बाद आप लोगों को कम से कम एक बार रिवाइज ज़रूर कर लेना वन ट्वेंटी रूल्स, क्योंकि उसे रिवाइज करना बहुत ही ज़रूरी है। आप लोगों को पता ही होगा कि वन वीक जो स्टार्टिंग का वन वीक था, वहाँ पर मैं आप लोगों को वन ट्वेंटी रूल्स ग्रामर करने के लिए बोल रहा था, जो कि आपके ग्रामर सेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये सारे टॉपिक वाइज के क्विजेज आप स्मार्ट किड ऐप में दे सकते हैं। साढ़े चार और छः के बीच में स्लॉट फाइव है। स्लॉट फाइव में आज आप लोगों को पांच पजल्स कम से कम बनाना है। अब mains के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो ये तीन से पाँच कर दिया गया है। पहले आप लोगों को तीन करने के लिए बोल रहे थे, लेकिन अब पाँच करना है, क्योंकि जैसे जैसे आप लोगों का टाइम आगे जाएगा आप लोगों को लेवल अप करना पड़ेगा। ये आप थाउजेंड सीरीज अंकुश लांबा सर का वीडियो देख के फॉलो कर सकते हैं, या थाउजेंड सीरीज का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम पे अपलोड है, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। और कम से कम एक सेक्शनल क्विज जरूर दीजिए रीजनिंग में। एक सेक्शनल क्विज देने से आप लोगों का स्पीड पता चलेगा, एक्यूरेसी पता चलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी प्रकार का भी क्वेरीज होगा तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। और रात में कोशिश करिएगा कि कम से कम एक मॉक जरूर दें और उसका एनालाइज करें, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो वीडियो अच्छा लगा होगा आप लोगों को, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.